नमस्कार, स्वागत है आपका Self Study के चैनल पर। और आज हम अपनी इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं अमेरिका के बारे में। अमेरिका के जो राष्ट्रपति हैं, उपराष्ट्रपति हैं, जो फॉर्मर प्रेसिडेंट हैं, उनकी सुरक्षा की जिम्मेदारी किसके पास होती है। यह सवाल क्यों अभी उठा? क्योंकि जिस तरीके का हमला फॉर्मर प्रेसिडेंट के ऊपर या जो प्रेसिडेंट की दौड़ के अंदर शामिल है कैंडिडेट डोनाल्ड ट्रंप के ऊपर जो हमला हुआ है, वो ये सारे सवाल जो है वो सामने लाते हैं कि इतनी बड़ी सुरक्षा के अंदर एक तरीके से लापरवाही कैसे हो गई। जो अमेरिका पूरी दुनिया के अंदर दावा करता है कि वो सुपर पावर है, तो आज अपनी सुपर पावर उन्होंने क्यों नहीं दिखाई? एक तरीके से हंसी का पात्र यहाँ पर अमेरिका बन जाता है। उनको एक आईना दिखा दिया जाता है कि आप जो दुनिया में डींगे हाँकते फिरते हैं कि हम सुपर पावर हैं, हमारे पास इतनी बड़ी एजेंसियां हैं, तो बावजूद उसके आप एक हमला नहीं रोक पा रहे। यहाँ पर कितने सारे लूप होल्स हमें देखने को मिलते हैं। दुनिया को ज्ञान बांटने वाला, भारत के बारे में अनाप शनाप बकने वाला अमेरिका आज जहां पर इतने बड़े लूप होल्स आते हैं, तो खुद के यहां पर ये डेमोक्रेसी के अंदर झांक कर देखें कि उनके यहां पर इतने बड़े ये लापरवाही कैसे हो गई। तो इस वीडियो में बहुत अच्छे से डिस्कस करेंगे कि अमेरिका के अंदर जो राष्ट्रपति, उपराष्ट्रपति, फॉर्मर प्रेसिडेंट हो गए, उनकी सुरक्षा किस एजेंसी के पास होती है। अब ये जिस एजेंसी के पास होती है, यहाँ पर उनके ऊपर कार्रवाई किस तरीके से की जाएगी, ये जानलेवा हमला क्यों करवाया गया, किसने करवाया, इन तमाम चीजों को हम डिटेल से अच्छे से कवर करने वाले हैं। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले पी डी एफ के बारे में बता देता हूं। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको टेलीग्राम का एक लिंक दिया मिलेगा, तो जाकर आप वहां से इस वीडियो की पी डी एफ डाउनलोड कर सकते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। देखिए, पेंसिल्वेनिया के अंदर एक चुनाव रैली थी। President former president Donald Trump यहाँ पर भाषण दे रहे थे। भाषण देते वक्त इनके यहाँ पर एक आवाज सी आई, इनके कान से खून निकल गया। खून निकलते जैसे ये खड़े हुए, जिस तरीके का यहाँ पर माहौल बनकर आया, पता चला कि आठ राउंड यानी कि आठ गोलियां चलाई गई। आठ गोलियां चलाई गई। एक बीस वर्षीय व्यक्ति ने यहाँ पर गोल ट्रंप के ऊपर, डोनाल्ड ट्रंप के ऊपर गोलियां चलाई थी। ऑब्वियसली इस व्यक्ति को तभी तुरंत मार दिया गया, लेकिन इसके ऊपर भी सवाल उठते हैं, ये जो व्यक्ति है क्या इनकी सुरक्षा के लिए जो लोग आ रहे हैं ना, ये आप देख रहे हैं जैसे इनको घेर के खड़े हैं, तब ये लोग कहाँ गए थे? क्या उनको वहां पे दिखा नहीं था क्या? बावजूद इसके कि एक व्यक्ति ने यह भी बोला था कि एक आ, मतलब जो विटनेस है वो बार बी बी सी को एक इंटरव्यू में ये कहता नजर आया कि मैंने एक व्यक्ति को एक बिल्डिंग के ऊपर चढ़ते हुए भी देखा और मैंने जो सीक्रेट सर्विसेज हैं, जो पुलिस है, वो उनको भी इसके बारे में सूचना भी दी कि ये संदिग्ध लग रहा है, मुझे इसके ऊपर शक हो रहा है। लेकिन जो सीक्रेट सर्विसेज थी और पुलिस थी, उन्होंने कोई भी कार्रवाई नहीं की, उन्होंने इग्नोर कर दिया। और ये तो इग्नोर किया ही किया, और यहाँ पर जो सीक्रेट सर्विसेज थी उनके पास भी स्नाइपर्स थे और स्नाइपर के पास, उनके पास ऑब्वियसली दूरबीन थी, वो दूरबीन से देख भी पा रहे थे कि कोई व्यक्ति जो है सामने लेटा हुआ है और उनके पास कुछ ना कुछ तो है, उनकी डिटेल्स उनके पास गई थी। और जैसे ही गोली यहाँ पर चली, प्रेसिडेंट जो फॉर्मर प्रेसिडेंट है डोनाल्ड ट्रंप, इनको जैसे ही गोली लगी उसके कुछ सेकंड बाद ही जो शूटर था उसको मार दिया गया, गोली से मारकर उसको गिरा दिया गया। तो आप देखिए उनके पास डिटेल थी, उनको पता चल रहा था कि गोली कहां से चलने वाली है, लेकिन वो बावजूद उसके वो वेट किया। वेट कर वेट किस बात का कि भाई जैसे ही गोली चलाएगा शूटर जो है वैसे ही उसको मार दिया जाएगा। पहले इन्होंने क्यों कार्रवाई नहीं की? अब देखिए जहां पर यह काम हुआ है पेंसिल्वेनिया के अंदर ये भाषण हो रहे थे, वहाँ ऑब्वियसली चुनाव रैली चल रही थी, नवंबर के अंदर इलेक्शन है। अभी आपको बता देंगे कि कुछ टाइम पहले डिबेट हुई थी जो बाइडेन के बीच में और डोनाल्ड ट्रंप जी के बीच में। तो यहाँ पर डोनाल्ड ट्रंप को काफी ज्यादा पसंद किया गया, जो बाइडेन जो है उनको काफी ज्यादा एक तरीके से निराशा, उन्होंने एक निराशावाद है कि एक तरीके से समझो उनका एक होता है ना कि प्रक्रिया उनकी गई है, प्रक्रिया या फिर कह लो कि उनकी परफॉर्मेंस काफी ज्यादा वीक गई है, वहां पर लोगों के अंदर वो बहुत कम पसंद किए गए हैं। तो यहाँ पर साढ़े छह बज के दस मिनट के आसपास का टाइम था, यानी भारत में सुबह के चार बजे हुए थे। प्रेसिडेंट के जो प्रेसिडेंट डोनाल्ड ट्रंप है, फॉर्मर प्रेसिडेंट डोनाल्ड ट्रंप है, उन्होंने देखा कि उनके कान से ब्लड निकलने लग गया था। जैसे ये बात पता चली, यहाँ पर आठ राउंड हुए हैं, आठ राउंड के अंदर यहाँ पर एक व्यक्ति भी मारा गया है, दो लोग यहाँ पर घायल भी हुए हैं। सीक्रेट सर्विसेज जो हैं, ये जो लोग हैं, एजेंट जो हैं, इनको तुरंत घेरने की कोशिश करते हैं ताकि इनको कोई और भी यहाँ पर हमला ना हो जाए इनके बाद। फिर यहाँ पर डोनाल्ड ट्रंप जो है वो खड़े होते हैं वापस, शूटर को मार दिया जाता है और जैसे ही डोनाल्ड ट्रंप खड़े होते हैं ये कहते हैं वेट वेट वेट, इंतजार करो, और फिर ये कहते हैं फाइट। तो यहाँ पर जिस तरीके का इनका हौसला देखने को मिला है, तो देखिए एक व्यक्ति जिनके ऊपर गोली चली है लेकिन वो डरे नहीं, डरने के बिना बिना डरे वो वापस खड़े होते हैं और लोगों को एक हौसला देते हैं, बाउंस बैक करते हैं। ये जो तस्वीर है आज के टाइम के बाद समझ लो कि आने वाले टाइम में लोगों के अंदर एक एक मोटिवेशन का आपके सामने निकल के आने वाली है। मोटिवेशन के तौर पर नेताओं के अंदर जिस तरीके का इन्होंने हौसला दिखाया है यहाँ पर कि मैं मैं डरा नहीं हूं, जिस तरीके का इनका भाव देखने को मिला है इनके चेहरे पर, ये बिल्कुल भी नहीं डरे। अब काफी सारे लोग बोलेंगे अरे ये तो प्लान एक खुद डोनाल्ड ट्रंप ने भी कर सकते हैं ना कि कि उनके ऊपर सिंपैथी वोट मिल जाए। कुछ लोग ये भी बोलेंगे अरे जो बाइडेन भी तो करवा सकते हैं ना हमला, उसको भी हम कवर करेंगे। फिर यहां पर देखिए जैसे इनको खड़ा किया गया, इन्होंने कहा कि फाइट, लोगों के अंदर जो उत्साह देखने को मिला है, शूटर को मार दिया गया है। फिर उनके पहचान की गई वो शूटर कौन था, ये जो एफ बी आई के द्वारा पहचान की गई ये थॉमस मैथ्यू क्रुक जो बीस साल का शूटर था, इनको बताया जा रहा है। क्लियर। अब थोड़ा बहुत हम जान लेते हैं कि यहाँ पर क्या हुआ। पचास राज्य हैं अमेरिका के अंदर, पेंसिल्वेनिया जो है आपके सामने, ताकि थोड़ा बहुत आप इमेज में देखें। यहाँ पर इलेक्ट यहाँ पर चुनाव रैली चल रही थी और जैसे ही ये देखिए एक इमेज जो है कैप्चर भी की गई है, सोनी का एक बेहतरीन कैमरा है, उस कैमरे के द्वारा जो है एक इमेज कैप्चर की गई जहां पर गोली चल गोली जो है वो दिखी भी है, इस तरीके का कैमरा यूज था वहां पर। तो आप वहां पर आप गोली की भी मैं आपको दिखाऊंगा कि वहां पर गोली जाते हुई जैसे इन्होंने ये इधर फेस किया था तो इनके कान को छेदती हुई गोली चली जाती है। काफी सारे जो दुनिया के जो नेता हैं, लीडर्स हैं, उनके बयान भी आते हैं एक्स यानी ट्विटर के ऊपर, वो अपने एक तरीके से इसकी आलोचना भी करते हैं कि जो वॉयलेंस हुआ है डेमोक्रेसी कंट्री के अंदर, इस तरीके का वॉयलेंस जो है वो स्वीकार्य नहीं है। प्रधानमंत्री मोदी जी के द्वारा भी ट्वीट किया गया था। अब यहाँ पर देखिए जो इन्होंने जैसे ही यह हमला हुआ, प्रेसिडेंट डोनाल्ड ट्रंप हैं, फॉर्मर प्रेसिडेंट डोनाल्ड ट्रंप है, उन्होंने कहा कि मुझे गॉड ने बचा लिया है।
और यहाँ पर पहली प्रेसिडेंसी डिबेट हुई थी जिसके अंदर जीत जो हुई थी वो डोनाल्ड ट्रंप की हुई थी और बाइडेन जो है तैंतीस परसेंट जो है पसंद किए गए थे। राष्ट्रपति की पहली पसंद के तौर पर अभी हाल ही फिलहाल में वोट करा ली जाए, मतलब इस हमले के पहले अगर वोट करवा लिए होते तो फोर्टी नाइन परसेंट थे, मतलब ये जीत जा रहे थे। और अब तो और ज्यादा, क्योंकि इस तरीके से जैसे ये हमला हुआ है तो लोगों के अंदर ऑब्वियसली उन्होंने डिक्लेयर कर दिया कि प्रेसिडेंट कौन है, डोनाल्ड ट्रंप ही है। और इस तौर पर आप देखिए कि जो क्रेज देखने को मिला है कि टी शर्ट तुरंत आ गई है, जो वहां पर उनका जो जैसे उन वो खड़े होते हैं गोली लगने के बाद और अपना हाथ उड़ाते हैं, जिस तरीके का वो बाउंस बैक करते हैं, जो इमेज उन टी शर्ट के ऊपर लगाकर बेची जा रही है वो तुरंत की तुरंत मार्केट में आ जाती है। इस तरीके का क्रेज भी देखने को मिला है, गजब मार्केटिंग चल रही है यहाँ पर। तो ये देखिए ना, इनके पास इंफॉर्मेशन थी कि कि हाँ सामने जो है बिल्डिंग के ऊपर कोई व्यक्ति है जिसके पास गन है, और ये देख रहे थे। देखने के बावजूद भी उन्होंने गोली नहीं चलाई। गोली कब चलाते हैं, जब वहां से गोली चल जाती है फिर ये मार गिराते हैं। तो ये एक काफी ज्यादा एक जांच का विषय बनता है। अभी मैं आपको वो लोकेशन भी दिखाऊंगा। देखिए, हत्या के असफल प्रयास के बाद सीक्रेट सर्विसेज, देखिए इनकी सर, कौन इनको सुरक्षा देता है, राष्ट्रपति, उपराष्ट्रपति या जो भी कैंडिडेट होते हैं उनको सीक्रेट सर्विसेज जो है वो सुरक्षा प्रदान करती हैं। सीक्रेट सर्विसेज होगी, अन्य सुरक्षा एजेंसियां होगी। सुरक्षा में बड़ी चूक के बारे में बताने के लिए कहा गया, भाई इतनी बड़ी चूक कैसे हो गई। यह भी कि रैली के दौरान शूटर को पता कैसे नहीं चला, वो शूटर वहां पर पहुंच चुका था। बावजूद उसके एक व्यक्ति वहां पर बता रहा है कि मैंने जो पुलिस है, जो सीक्रेट सर्विसेज है, उनको ये बारे में बताया भी था, सचेत भी किया था। एक व्यक्ति जो है वो बिल्डिंग के ऊपर चढ़ भी रहा था। एफ बी आई ने इसकी जांच भी शुरू कर दी है। यहाँ पर जैसे मैंने कहा ना, एक प्रत्यक्षदर्शी यानी आई विटनेस ने क्लेम भी किया है शूटर को, उसने शूटर को ट्रंप से लगभग एक सौ पचास मीटर की दूरी पर स्थित एक इमारत पर इमारत की छत पर चढ़ते हुए देखा, जिसमें उसके पास एक राइफल थी। उसने बी बी सी को एक ऑब्वियसली इंटरव्यू दिया तो उसमें ये बात बोली कि उसने पुलिस और सीक्रेट सीक्रेट सर्विसेज को सचेत करने का प्रयास किया, लेकिन उन्होंने कोई प्रतिक्रिया नहीं दी। उन्होंने कहा कि कुछ मिनट के बाद ही गोलियां चल पड़ी। एसोसिएटेड प्रेस द्वारा वीडियो और सैटेलाइट इमेजरी के विश्लेषण से पता चलता है कि शूटर उस मंच से जहां पर प्रेसिडेंट डोनाल्ड ट्रंप भाषण दे रहे थे करीब लगभग चार सौ फुट की दूरी तक पहुंच चुका था। तो इतनी करीब वहां पर पहुंच जाना। रॉयटर्स यानी जो रिपोर्टर्स हैं उनके अनुसार अमेरिकी प्रतिनिधि सभा के अध्यक्ष माइक जॉनसन ने कहा है कि सदन में पैनल सीक्रेट सर्विसेज, होमलैंड सुरक्षा विभाग, एफ बी आई के अधिकारियों को जल्द जल्द से जल्द सुनवाई के लिए बुलाएंगे। उनसे पूछा जाएगा कि भाई इतनी जो आपने कार्रवाई, इतनी जो लापरवाही की है उसके पीछे रीजन क्या है। उनसे ऑब्वियसली जवाब तो अब मांगे जाएंगे ना। अब जरा एक बार लोकेशन चेक कर लो। ये रहा यहाँ पर जो मंच जहां पर डोनाल्ड ट्रंप जो है वो भाषण दे रहे थे, इनसे जस्ट चार सौ फीट की दूरी पर यहां पर जो था वो हमलावर था। ये देखिए, ये आप इमेज देखेंगे ना, इसको मार गिराया गया। किन्होंने मारा? इन्होंने मारा। अब यहां पर स्नाइपर बैठे थे जो डोनाल्ड ट्रंप की सुरक्षा कर रहे थे। तो यहां देखेंगे तो ऑब्वियसली इनको दिख भी रहा था क्योंकि इनके पास दूरबीन थी, ये देख भी रहे थे और ये वेट कर रहे थे। वेट किस बात का, जैसे ही गोली चलाएगा तब ये गोली चलाएंगे, और जैसे ही यहां से गोली चली कुछ सेकंड के बाद ही इन्होंने इसको मार गिराया। तो ये एक चीज आती है हमारे सामने निकलकर, जब आपको पता ही था अरे भाई साहब, कोई छत पे चढ़ा हुआ है जिसके पास राइफल है, और एक व्यक्ति आपको बता रहा था कि मैंने एक व्यक्ति को देखा है राइफल के साथ छत पे ऊपर चढ़ते हुए, तो तब क्यों नहीं कार्रवाई की? क्या आप मरने का इंतजार कर रहे थे क्या किसी व्यक्ति को मर जाए? ऑब्वियसली यहाँ पर एक व्यक्ति की मौत भी हुई है, दो लोग घायल भी हुए हैं, डोनाल्ड डोनाल्ड ट्रंप के ऊपर यहाँ पर हमला भी हुआ, उनके कान को चीर कर निकल गई है गोली। तो ये बाउंस बैक करते नजर आए, ये काफी ज्यादा इमेज जो है वो वायरल भी हो रही है। अभी देखिए यहाँ पर फुली सपोर्ट दिया गया इलोन मस्क के द्वारा। ऑब्वियसली अमेरिका के अंदर सबसे पावरफुल इंसानों के अंदर जो शामिल होते हैं इलोन मस्क, उन्होंने तो साफ तौर पर बोल दिया कि भाई हम तो प्रेसिडेंट डोनाल्ड ट्रंप को ही एक तरीके से अपना राष्ट्रपति मान रहे हैं, उन्होंने खुला समर्थन कर दिया है। अब आने वाले जो इलेक्शन है नवंबर के अंदर, जहां पर डोनाल्ड ट्रंप को डोनाल्ड ट्रंप को एक तरीके से प्रेसिडेंट ऑब्वियसली वो बन ही जाएंगे, जिस तरीके की सिंपैथी अब उनको मिलने वाली है और जिस तरीके के उन्होंने बाउंस बैक किया है, लोगों के अंदर उत्साह देखने को मिला है, इनके वोट शेयर अब और ज्यादा इंक्रीज होने वाले हैं। और यहाँ पर आप देखेंगे ना, एक इमेज जो है सोनी के कैमरा से ये लिए गई थी, यहाँ पर एक छोटी सी आप यहाँ देखेंगे ना, ये ये वाली जो चीज है, ये गोली यहाँ पर कैप्चर भी हुई है। आठ राउंड कैप्चर, आठ राउंड जो है वहां पर चलाए गए थे उस असोल्ट राइफल के द्वारा। ये देखिए इस व्यक्ति को मार गिराया गया, ये वो व्यक्ति था जिसकी इमेज यहाँ पर अब सामने वायरल भी हो रही है। अब जो इसने यूज किया है असोल्ट राइफल यूज किया है। अब बात आती है कि ये हमला खुद डोनाल्ड ट्रंप भी अपने ऊपर करवा सकते हैं ना, तो इसके ऊपर एक जो चीज निकल कर आती है, जो तर्क यहां पर दिया गया है कि अगर कोई व्यक्ति अपने ऊपर हमला भी करवाएगा ना, चार सौ फुट यानी लगभग डेढ़ सौ मीटर की दूरी से हमला हो रहा है, तो असोल्ट राइफल जो है वो पाँच सौ पचास मीटर की दूरी तक एक फायरिंग कर सकती है। लेकिन इसमें एक सबसे बड़ी कमी क्या है कि एक बार में काफी सारी जो राउंड है फायर करती है, और जैसे ही फर्स्ट राउंड फायर होता है इसकी एक्यूरेसी घट जाती है अपने निशाने पे लगने, क्योंकि ये हिल जाती है। इसके अंदर इतना ज्यादा एक्यूरेट हमला नहीं हो सकता जितना एक स्नाइपर से हो सकता है। तो कहा जा रहा है, अब देखिए इसके अंदर आप देखेंगे ना कि जो हमला हुआ है ना वो कान के नजदीक से होकर गोली निकली, अगर थोड़ा दो या एक इंच भी इधर उधर होते तो आज की डेट में ऑब्वियसली डोनाल्ड ट्रंप हमारे सामने नहीं होते, उनकी डेथ हो चुकी होती। तो अगर कोई व्यक्ति अपने ऊपर हमला करवा रहा है तो वो करवाता, वो एक स्नाइपर को लेकर आता, वो जिसकी एक्यूरेसी बहुत ज्यादा है, स्नाइपर से सटीक निशाना बैठता। यहां पर आठ राउंड लगे हैं भाई, गोली कहीं पर भी लग सकती थी। तो ये तो ऑब्वियसली साफ सी जाहिर सी बात है कि डोनाल्ड ट्रंप ने ऊपर अपने ऊपर हमला नहीं करवाया। अब बात करते हैं कि क्या जो बाइडेन भी तो करवा सकते हैं। अब जो बाइडेन जो है वो अगर हमला करवाते डोनाल्ड ट्रंप के ऊपर, क्योंकि सबसे ज्यादा फायदा उनको होने वाला है, जैसे हमने देखा जो प्रेसिडेंशियल डिबेट हुई है जिसके अंदर हार हुई है जो बाइडेन की, तो ऑब्वियसली उनके सामने सबसे बड़ा एक प्रतिनिधि खड़ा है डोनाल्ड ट्रंप। तो वो अगर इनके ऊपर हमला करवाते तो वो इतने बड़े बेवकूफ तो है नहीं, इस दुनिया के अंदर सबकी नजर उनके ऊपर है ना कि भाई कौन करवा रहा है, क्या करवा रहा है। तो अगर वो सीधे तौर पे ये सब चीजें करते तो वो फंसने वाले थे। तो ये चीज निकल कर आती कि उन्होंने भी नहीं किया, तो किसने किया, उसका जवाब भी हम देंगे इस वीडियो में, टेंशन ना लो। अब इसके बाद प्रेसिडेंट डोनाल्ड ट्रंप हो गए, प्रेसिडेंट बाइडन हो गए, नरेंद्र मोदी जी हो गए, बराक ओबामा हो गए, जस्टिन ट्रूडो हो गए, बेंजामिन नेतन्याहू हो गए। तो इन्होंने सबने एक तरीके से कहा है कि हम इस चीज का विरोध करते हैं, आलोचना करते हैं कि जिस तरीके का अटैक यहाँ पर हुआ है किसी भी डेमोक्रेटिक कंट्री के अंदर, ये सब चीजें जो है वो स्वीकार्य नहीं है। ये सब बातें सब बड़े बड़े नेता नेता जो है उन्होंने ये बात बोली भी है। अब डोनाल्ड ट्रंप ने भी अपने आप को एक तरीके से यहाँ पर बताया भी है कि मैं ठीक हूं और मुझे काफी ज्यादा खेद है कि जिनकी हत्या इस अटैक के अंदर हो गई है, भगवान उनकी आत्मा को शांति दे। ये इस तरीके के यहाँ पर बात भी बोलते हैं। अब यहाँ पर रशिया का एक एंट्री होती है। रशिया जो है उन्होंने कहा है कि बाइडन एडमिनिस्ट्रेशन को इसका जिम्मेदार माना है। क्यों माना है? देखिए, जो हत्या हुई, हत्या करने की कोशिश की गई है, बीस साल का एक नौजवान कहेंगे, जिनका दिमाग ऑब्वियसली माइंड वॉश बड़ी बड़ी आसानी से कर दिया जाता है। अब किसी भी व्यक्ति को आप देखिए, बार बार बोल रहा है कोई व्यक्ति किसी के प्रति, मान लीजिए ये एक्स व्यक्ति है, वो अपने भाषण के अंदर बार बार ऐसी चीजें बोल रहा है कि भाई अगर ये व्यक्ति जीत के आया, मान लीजिए अगर वाई व्यक्ति अगर जीत के आया तो ये देश के अंदर खतरा होगा, ये देश के अंदर ऐसे ऐसे बदलाव कर देगा। तो ये बार बार बोलना किसी व्यक्ति के अंदर ऐसी ट्रिगर कर गई, उसको लगा कि अरे यार अगर ये व्यक्ति जीत कर आ गया, वाई व्यक्ति जीत कर आ गया तो देश का बेड़ा गर्क हो जाएगा। तो उसके अंदर ये ऐसी भावना बैठ जाती है कि अगर इसको मैं मार दूं तो बेटर रहेगा। तो यहां पर ये बीस साल के व्यक्ति को कहा जा रहा है कि एक ऐसा माहौल क्रिएट किया गया कि एडमिनिस्ट्रेशन के द्वारा, बाइडन एडमिनिस्ट्रेशन के द्वारा एक ऐसा एटमॉस्फेयर बना दिया गया कि जो अटैक हुआ वो ट्रंप के ऊपर ये कहीं ना कहीं भड़काऊ भाषणों के तहत हुआ है, ऐसे एटमॉस्फेयर के माध्यम से हुआ है जहां पर उसके दिमाग में अनाप शनाप भर दिया गया था। क्लियर हुआ? तो ये ऑब्वियसली जो रशिया है उसके द्वारा अपनी एक थ्योरी पेश की गई है। तो ये कोई पहला हमला नहीं है, इससे पहले काफी सारे हमले हो चुके हैं, असैसिनेट भी किया जा चुका है और अटेम्प्ट भी किया गया। ये अटेम्प्ट था मारने का, अगर हो जाते तो असैसिनेट कहलाते। तो इससे पहले यहाँ आप देखेंगे ना, एक दो तीन चार पांच, पांच जो लोग हैं या जो पांच प्रेसिडेंट यानी चार प्रेसिडेंट थे, एक कैंडिडेट थे, उनकी हत्या हुई, असैसिनेट कर दिया गया। अठारह सौ पैंसठ के अंदर सबसे पहले अब्राहम लिंकन थे, फिर जेम्स गारफील्ड थे, फिर उसके बाद विलियम मैकिनली हो गए, जॉन एफ कैनेडी हो गए, उनके भाई रॉबर्ट एफ कैनेडी हो गए, इनकी हत्या कर दी गई। कैंडिडेट थे, मोटरसाइकिल के ऊपर जा रहे थे, इनकी हत्या कर दी गई। फिर यहाँ पर अटेम्प्ट टू किलिंग के अंदर एक कैंडिडेट थे उन्नीस सौ बारह के, उनके ऊपर अटेम्प्ट किया गया। फ्रैंकलिन रूजवेल्ट थे, जॉर्ज वेलेस थे, गेराल्ड फोर्ड थे, रोनाल्ड रीगन थे, बिल क्लिंटन थे, जॉर्ज डब्ल्यू बुश थे, इनके ऊपर हमला किया गया इनको मारने का। तो कोई पहली बात नहीं है कि यहाँ पर ये जो चीजें हो रही हैं हमारे सामने, लेकिन ये सब चीजें हो रही हैं आज की डेट में, ये सबसे बड़ी इंपॉर्टेंट बात है। दो हज़ार चौबीस में जो एक तरीके से अमेरिका हमेशा अपने आप को दावा करता है मैं सुपर पावर हूं, तो सुपर पावर है तो इतनी बड़े लूप होल आपके सामने आते हैं, मेजर लैप्स आपके सामने नजर आते हैं। तो ये जानने वाली बात है कि how did he get so close, भाई वो इतने क्लोज कैसे पहुंच गया। Secret services probe major lapse, जो सीक्रेट सर्विसेज हैं वो जांच कर रही हैं, जो इतनी बड़ी एक तरीके से लापरवाही, इसे लापरवाही कहेंगे, क्या उन्होंने चेक नहीं किया क्या वो एरिया, क्या उन्होंने ये बात का ध्यान नहीं दिया? कोई आपको बता रहा है कि हम हमने कोई व्यक्ति देखा है ऊपर चढ़ते हुए जिसके पास राइफल है, क्यों उस व्यक्ति के ऊपर ध्यान नहीं दिया गया? ये ऑब्वियसली इसकी जांच चल रही है। ये वो व्यक्ति हैं जिन्होंने अपने बी बी सी के अंदर इंटरव्यू में ये बात बोली कि मैंने तो देखा था और ये बात बताई भी थी। फिर यहाँ पर बयालीस सेकंड देखिए, The counter sniper didn't take the shot at the shooter sniper. ये जो देख रहे हैं, देखिए इनको दिख गया था वो व्यक्ति, ऑब्वियसली इनको दिख गया था, उन्होंने लेकिन कोई भी एक्शन नहीं लिया था। They were looking at him at least forty two seconds before the air shot on Donald Trump and failed the president. उन्होंने बयालीस सेकंड के बाद अपने एक तरीके से बयालीस सेकंड का देखने तक वही वहां पर देख रहे थे, बयालीस सेकंड तक उसको देखते रहे, जैसे उसने शूट किया फिर यहां पर उस इनके द्वारा कार्रवाई की गई। ये काफी बड़ी बात है भाई, आपने वहां पर एक्शन क्यों नहीं लिया, ये सबसे बड़ा सवाल उठता है यहाँ पर। तो अब सीक्रेट यूएसए की जो सीक्रेट सर्विसेज है वो कौन है उसको हम जान लेते हैं। देखिए यूएसए की जो सीक्रेट सर्विसेज उनकी स्थापना हुई थी अठारह सौ पैंसठ के अंदर, दुनिया की सबसे फेडरल एजेंसी के अंदर ये शामिल होती हैं। उनका जो स्टार्टिंग जो काम था, जो यूएस की जो करेंसी थी उनको जालसाजी से रोकना, भाई कोई भी उनकी फेक करेंसी ना बना ले, इस तरीके को उनका काम दिया गया था स्टार्टिंग के अंदर। लेकिन उन्नीस सौ एक जो तत्कालीन उस वक्त राष्ट्रपति हुआ करते थे विलियम मैकिनले की हत्या के बाद उनका ये काम जो है वो बदल दिया गया था। ऑब्वियसली मैकिनले के बाद अब्राहम लिंकन हो गए, जेम्स ए गारफील्ड हो गए, उनकी भी हत्या हुई थी अठारह सौ पैंसठ के अंदर, अब्राहम लिंकन की हत्या हो गई थी। अठारह सौ इक्यासी के अंदर जेम्स ए गारफील्ड की हत्या हो गई थी। अब जिस तरीके की हत्या हुई, तीसरे प्रेसिडेंट की हत्या हुई, ऑब्वियसली यूएस सरकार ने ये बात लिखी भी थी कि एक पीढ़ी में थोड़े अधिक समय में राष्ट्रपति की ये तीसरी हत्या है, क्योंकि लिंकन की हत्या के केवल छत्तीस वर्ष ही हुए थे, राष्ट्र को हिलाकर रख दिया था। राष्ट्रपति की जो विशेषता उस पद पर आसीन व्यक्ति के इर्द गिर्द मौजूद गंभीर खतरों के बारे में अधिक जागरूकता पैदा करती थी हमलों के बारे में जब ये हमले हुए थे। उन्नीस सौ दो में सीक्रेट सर्विसेज ने यूएस राष्ट्रपति की सुरक्षा की पूरी जिम्मेदारी संभाली। सीक्रेट सर्विसेज होमलैंड सिक्योरिटी विभाग के अधीन काम करता है और इसकी वेबसाइट के अनुसार इसमें बत्तीस सौ लोग बत्तीस सौ अन्य तकनीकी पेशेवर प्रशासनिक सहायता कर्मी कार्यरत हैं। क्लियर हुआ? अब देखिए सुरक्षा के लिए चौबीस घंटे पिचहत्तर अधिकारी तैनात रहते हैं। आवाजाही के लिए स्पेशल फोर्स यहाँ पर रहती है। राष्ट्रपति के अलावा सीक्रेट सर्विसेज किसकी सुरक्षा करती है? सीक्रेट सर्विसेज जो है वो उपराष्ट्रपति, निर्वाचित राष्ट्रपति, उनके जो परिवार हैं उनकी, वो फॉर्मर प्रेसिडेंट हो गए, उनके जीवन साथी, फॉर्मर प्रेसिडेंट के जो बच्चे हो गए, सोलह वर्ष की आयु तक ही उनकी सुरक्षा करने का दायित्व होता है। और ट्रंप जैसे पूर्व राष्ट्रपति उनको आजीवन सुरक्षा के हकदार होते हैं। जब तक वो अपनी तरफ से यह ना बोल दे कि मुझे ये सुरक्षा नहीं चाहिए, तब तक तो उनको आजीवन सुरक्षा वो दी जाती है। यह सेवा आम राष्ट्रपति के एक सौ बीस दिन के भीतर प्रमुख राष्ट्रपति और उपराष्ट्रपति के पद के उम्मीदवारों को भी, अब उम्मीदवारों को भी दी जाती है। ये जांच की जाती है कि भी हाँ भी इनकी जान को खतरा है। ये एक पैनल बैठता है, पैनल बैठने के बाद ये जांच करते हैं कि हाँ भाई इनको है यहाँ पर ये सीक्रेट सर्विसेज की सेवा जो है यहाँ पर दी जानी चाहिए, तो वो पहचान करके उनको वो सर्विस भी देते हैं। रॉबर्ट कैनेडी की हत्या के बाद उम्मीदवारों, ये कब हुआ था, उम्मीदवारों को इस दायरे के अंदर लाया गया था, उम्मीदवारों को लाया गया था। रॉबर्ट कैनेडी की जो हत्या हो गई थी एजेंसी के दायरे में आ गए थे। नाइनटीन सिक्सटी एट में राष्ट्रपति चुनाव के लिए डेमोक्रेटिक पार्टी के अधिकारी आधिकारिक उम्मीदवार बनने के लिए दौड़ रहे थे। कैनेडी की जो हत्या है वो पांच जून नाइनटीन सिक्सटी एट को लॉस एंजलिस में गोली मारकर हत्या कर दी गई थी। उनके भाई राष्ट्रपति जॉन एफ कैनेडी की हत्या के पांच साल बाद से भी कम समय के बाद उनकी हत्या हुई थी। उनके भाई की जो राष्ट्रपति थे अब यहाँ पर जब वे लॉस से मोटरसाइकिल से जा रहे थे उनकी हत्या कर दी गई थी। कई लोगों को उम्मीद थी कि रॉबर्ट कैनेडी एक बड़े मुकाबले के बीच नामांकन जीतेंगे। एजेंसी की वेबसाइट कहती है कि सीक्रेट सर्विसेज के जनादेश को तब लोकतांत्रिक प्रक्रिया की अखंडता और सरकार की निरंतरता बनाए रखने के लिए विस्तारित किया गया था। अब जिस इवेंट से पूर्व राष्ट्रपति शामिल होते हैं उसके चारों तरफ बैरिकेडिंग की जाती है। किसी भी इवेंट में शामिल होने के पहले सीक्रेट सर्विस को एजेंट उस जगह का पूरा मुआयना करते हैं। तब यहां पर यह सवाल उठता है क्या उन्होंने मुआयना नहीं किया, उस बिल्डिंग को उन्होंने कैसे छोड़ दिया, क्या वहां पर उन्होंने नजर नहीं रखी? अब नजर रख रहे थे तो सामने व्यक्ति चढ़ रहा था, क्या उन्होंने देखा नहीं? सीक्रेट सर्विसेज की संचालन रणनीति क्या रहती है? What are the operational tactic of secret services? Secret services के पास ऑब्वियसली उनके पास फायर आर्म होते हैं, उनके पास किसी को भी अरेस्ट करने का बिना वारंट के अधिकार दिया जाता है, कोई रीजनेबल ग्राउंड होना चाहिए। उनकी वेबसाइट कहती है, ये कहती है कि भाई हमें जो है एक तरीके से हमारी शारीरिक उपस्थिति से पहले, हम फिजिकली वहां पर मौजूद हों उससे पहले हमारा काम जो वहां पर स्टार्ट हो चुका होता है। जब इतनी बड़ी बात आप बोल रहे हो कि हमारा काम बहुत पहले ही स्टार्ट हो जाता है, तो आपने वो चीज क्यों नहीं देखी? ये सवाल खड़े होते हैं। अमेरिकी सेना अपने विस्फोटक आयुध निपटान टीमों और संचार आयुधों संसाधनों के माध्यम से सीक्रेट सर्विसेज का समर्थन भी करती है। रिपोर्टर्स के अनुसार स्थानीय पुलिस अभियान रैलियों जैसे स्थानों को सुरक्षित करने में सीक्रेट सर्विसेज की सहायता करती है। अन्य आंतरिक सुरक्षा एजेंसियों के एजेंट भी मदद करते हैं। तो इतनी सारी एजेंसीज लगी होती हैं, राष्ट्रपति, उपराष्ट्रपति, फॉर्मर राष्ट्रपति या जो कैंडिडेट होते हैं उनकी सुरक्षा के लिए इतनी सारी एजेंसी लगी होती है, लेकिन बावजूद उसके आपको सुरक्षा के अंदर इतने ज्यादा लापरवाही देखने को मिलती है। तो ऑब्वियसली इसकी जांच होनी तो बनती है। जहां पर भी इतने बड़े कैंपेन हो रहे हैं, before large event like campaign rallies होगी, जो एजेंट्स होते हैं वो स्कैन करते हैं उस जगह को कि वहां पर कोई बम ना हो, वहां पर कोई खतरा ना हो। लॉ एनफोर्समेंट ऑफिशियल जो होते हैं वो वहां पर बैरिकेड करते हैं, बैरिकेड बैरियर्स लगाए जाते हैं। और जो भी अटेंडीज होते हैं जहां पर वो अटेंड करने हैं उस कैंपेन को, तो उनको एक मेटल डिटेक्टर के थ्रू वहां से गुजरना पड़ता है। जो एक एजेंट्स होते हैं उन सब अटेंडीज होते हैं जो भी यहाँ पर आए हैं, एक तरीके से उपस्थित जो लोग होते हैं उनके बैग चेक करते हैं, उनके वॉलेट तक वो भी चेक करते हैं, और कईयों को तो वो पर्सनली नहीं अपने हाथों से चेक करते हैं। ए पी की एक रिपोर्ट के अनुसार दो कानून यानी कि जो एनफोर्समेंट एजेंसी के हवाले से कहा गया कि सीक्रेट सर्विसेज को काउंटर स्नाइपर टीम और काउंटर असोल्ट टीम सदस्य जो है वो ट्रंप की रैली में मौजूद थे। काउंटर स्नाइपर टीम लंबी दूरी की दूरबीनों का उपयोग करती है और उनके पास स्नाइपर राइफल भी होती है जिन्होंने वो मारा था, वो व्यक्ति मारा था। जबकि काउंटर असोल्ट टीम खतरे को खत्म करने के लिए खतरे का काम करती है, ताकि अन्य एजेंट क्या करते हैं, जो जिस व्यक्ति को बचाना है उनको वो दूर ले जा सके, उनकी वो रक्षा कर सकें। जैसे यहाँ पर president former president Donald Trump के साथ हुआ, जैसे ही उनके ऊपर हमला हुआ, जो लोग एजेंट जो है उनके पास पहुंचे, उन्होंने एक घेरा बनाया, उनको उनके उस घेरे के अंदर रखा ताकि कोई भी गोली लगे तो उनके एजेंट्स को लगे, प्रेसिडेंट की जो रनर जो यहाँ पर कैंडिडेट है उनको वो गोली ना लगे। शूटिंग के तुरंत बाद जो है ट्रंप को काले सूट जो शर्ट पहने जो एजेंटों ने हमला, ये ये ये, ये मैं मैं नहीं, नहीं लिखा, हमला कर दिया।
ये मैंने सिर्फ टाइप किया था, उसको गूगल ट्रांस किया और यहाँ पर सामने आ गया। ये हमला नहीं है, उन्होंने एक तरीके से घेर लिया था उनको, जिन्होंने उन्हें पूरी तरह से ढक दिया और उन्हें प्रतीक्षा करने लगे कि वाहन से उनको ले जाया जा सके। क्लियर हुआ? उम्मीद करता हूं कि आज का जो टॉपिक है वो आज को आपको समझ में आ गया होगा कि सीक्रेट सर्विसेज कब स्टार्ट हुई, उनका क्या काम होता है, और ये कोई पहला हमला नहीं है, इससे पहले भी हमले हो चुके हैं। और एक जो सबसे बड़ी चीज़ आती है कि आपको पता है कि अमेरिका के अंदर जो राइट टू वेपन का भी उनको एक अधिकार है, अधिकार रखने का, तो बड़ी आसानी से हथियार मिल जाते हैं। और हथियार मिलने के यहाँ पर एक सबसे बड़ा क्रिटिसिज्म भी किया जाता है। इसके पीछे आ, कहा जाता है कि डोनाल्ड ट्रंप ने भी कहीं ना कहीं इसका समर्थन ही किया है वो हथियार देने के लिए कि भाई हाँ, किसी को भी रोका ना जाए, एक तरीके से समर्थन करते आए हैं। तो ये देखने वाली बात है कि इतने बड़े जो अपने आप को दावा करते हैं सुपर पावर होने का, तो इतने बड़े इतनी बड़ी सुपर पावर के अंदर एक कैंडिडेट के ऊपर, फॉर्मर प्रेसिडेंट के ऊपर हमला हो जाता है। और ये हमला कोई उन्होंने नहीं करवाया, कोई तत्काल प्रेसिडेंट जो बाइडन ने नहीं कराया, ऐसे व्यक्ति ने कर दिया। ऑब्वियसली वो कैसे वहां पहुंच गए, ये सारे सवाल पैदा खड़े करते हैं। ये सारी जो सिचुएशन है वो ऐसे सवाल पैदा करते हैं कि इनकी जांच करना बहुत ज़्यादा जरूरी है। उम्मीद करता हूँ कि आज का जो टॉपिक है वो अच्छे से समझ में आ गया होगा। समझ में आ गया तो मुझे कैसे समझाएंगे, ऑब्वियसली लाइक का बटन जो है वो आपके सामने है, उसको प्रेस करके कमेंट में भी आपके कोई डाउट है तो कमेंट में लिखकर, और इस वीडियो की अगर पीडीएफ चाहिए तो ऑब्वियसली आपको पढ़ना भी है सही से ढंग से, तो आपको क्या कर सकते हैं कि टेलीग्राम का एक लिंक दिया मिला है, तो जाकर आप वहाँ से इस वीडियो की पीडीएफ जो वो डाउनलोड कर सकते हैं। तो बस आज के लिए इतना ही था। Thank you for watching this video.